आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं Life Insurance पॉलिसी की हेल्प से आप अपनी इनकम टैक्स रिटर्न में कितना टैक्स सेव कर सकते हैं। तो दोस्तों, यहां पर अक्सर देखा जाता है कि कोई भी पर्सन अपने फैमिली के फ्यूचर को सिक्योर करने के लिए एक बार शायद पॉलिसी ना ले, लेकिन जब बात आती है Tax saving की तो सबकी फाइनेंशियल प्लानिंग की एजेंडा में सबसे पहले इंश्योरेंस प्रीमियम आता है। तो जो भी लोग ह्यूज टैक्स पे करने से बचना चाहते हैं उनके लिए इंश्योरेंस प्रीमियम एक अच्छा इन्वेस्टमेंट होता है, जिसकी हेल्प से वो अपना टैक्स सेव कर पाते हैं। तो आइए बात करते हैं कि आपको Life Insurance में क्या-क्या टैक्स बेनिफिट मिल जाते हैं। तो अगर आप किसी भी Life Insurance पॉलिसी का प्रीमियम पे करते हैं तो उसके प्रीमियम की डिडक्शन आप इनकम टैक्स के सेक्शन 80C के अंदर ले सकते हैं। Life Insurance में किसी भी तरह का आपका इंश्योरेंस हो सकता है, चाहे वो टर्म प्लान हो या एंडोमेंट प्लान हो या आपका कोई होल Life Insurance हो सकता है या आपका कोई यूलिप प्लान हो सकता है या आपका कोई भी मनी बैक प्लान हो सकता है। तो चलिए इसे एक एग्जाम्पल से समझते हैं कि आप कितना टैक्स सेव कर पाते हैं। फॉर एग्जाम्पल, आपका जो LIC का प्रीमियम है वो आप सालाना एक लाख रुपए पे करते हैं। तो अगर हम बात करें टैक्स स्लैब रेट की, तो अभी के लिए हम मान लेते हैं कि आपका जो टैक्स स्लैब है वो थर्टी परसेंट का है। तो यहाँ पर आपका जो एक लाख रुपए पर टैक्स बनेगा वो बनेगा यहाँ पर तीस हजार रुपए, क्योंकि तीस परसेंट के स्लैब में आप आते हैं। तो तीस हजार रुपए का आप टैक्स यहाँ पर एक लाख रुपए LIC का प्रीमियम देकर सेव कर सकते हैं। जो भी आप LIC का प्रीमियम पे करते हैं उतनी अमाउंट से आपकी जो इनकम है वो कम हो जाती है और उसकी वजह से जो भी आपका टैक्स है वो आपको कम पे करना पड़ता है। इंश्योरेंस पॉलिसी की हेल्प से आपको इंश्योरेंस पॉलिसी की प्रीमियम की डिडक्शन तो मिलती है, साथ में आपको डेथ बेनिफिट और मैच्योरिटी बेनिफिट भी मिलते हैं। यानी कि जो भी डेथ बेनिफिट का क्लेम होगा या फिर मैच्योरिटी पर आपको जो अमाउंट मिलेगा उसमें भी आपको टैक्स बेनिफिट मिलते हैं। यानी कि अगर आपकी पॉलिसी की मैच्योरिटी हो जाती है तो जो भी आपको मैच्योरिटी पर अमाउंट मिलेगा उस पर आपको टैक्स नहीं देना होता। इनकम टैक्स के सेक्शन टेन टेन डी में इसे इनकम टैक्स से एग्जेम्प्ट कर दिया गया है। जब भी आपकी पॉलिसी पूरी हो जाएगी उसी समय आपको एक साथ अमाउंट मिलता है, चाहे वो दस लाख हो, बीस लाख हो, तीस लाख हो, या वो कोई भी अमाउंट हो सकती है आपकी पॉलिसी के अकॉर्डिंग। तो जो भी आपका अमाउंट मैच्योरिटी पर आएगा उस पर आपको कोई भी टैक्स नहीं देना होता है। साथ ही अगर हम बात करें डेथ बेनिफिट की, तो अगर पॉलिसी होल्डर की डेथ हो जाए तो नॉमिनी को भी जो अमाउंट मिलता है उसको उस पर टैक्स देने की जरूरत नहीं होती। ये जो डेथ बेनिफिट है जो आपके नॉमिनी को मिलते हैं वो भी इनकम टैक्स के सेक्शन टेन टेन डी में एग्जेम्प्टेड है, उस पर भी आपके नॉमिनी को कोई भी टैक्स नहीं देना होगा। साथ ही साथ अगर दोस्तों आपकी कोई भी मनी बैक पॉलिसी है उसमें जो सर्वाइवल बेनिफिट आता है, जो बीच बीच में पैसा आता है, उस पर भी आपको किसी भी तरह का Tax देने की जरूरत नहीं होती है। तो आइए अब बात करते हैं Life Insurance में टैक्स बेनिफिट लेने के लिए क्या-क्या कंडीशन दी गई हैं। तो यहाँ पर अगर हम बात करें कंडीशन की, तो इनकम Tax में Life Insurance प्रीमियम की डिडक्शन लेने के लिए आपको ध्यान रखना है जो भी आपकी पॉलिसी का सालाना प्रीमियम है वो आपके सम एश्योर्ड के 10% अमाउंट से ज्यादा नहीं होना चाहिए। यानी कि मान लेते हैं आपकी पॉलिसी का जो सम एश्योर्ड है वो 10 लाख रुपए है, तो जो आपका एनुअल प्रीमियम है वो 1 लाख रुपए से ज्यादा नहीं होना चाहिए। लेकिन अब आपको ध्यान रखना है जो भी आपका सम एश्योर्ड है उसके 10% से ज्यादा आपका प्रीमियम का अमाउंट ईयरली नहीं होना चाहिए। उसके बाद बात आती है कि आप इसमें मैक्सिमम डिडक्शन कितना ले सकते हैं। तो इनकम Tax के सेक्शन 80C में आप टोटल 1.5 लाख रुपए तक का डिडक्शन ले सकते हैं, जिसमें इंश्योरेंस प्रीमियम के साथ-साथ एनएससी, पीपीएफ और ईपीएफ के डिडक्शन भी इंक्लूड होते हैं। तो यहाँ पर इन सभी को इंक्लूड करके आप टोटल 1.5 लाख रुपए तक का डिडक्शन ले सकते हैं। तो आइए अब बात करते हैं कि ये पॉलिसी किसके नाम से लेनी चाहिए जिससे आप अपनी इनकम Tax रिटर्न में प्रीमियम का डिडक्शन ले सकें। यहाँ पर हम बात करते हैं पॉलिसी की, तो पॉलिसी आप अपने नाम पर ले सकते हैं या फिर आप अपने स्पाउस के नाम से ले सकते हैं या फिर आप अपने बच्चों के नाम से भी ले सकते हैं। इनमें से अगर आप किसी भी पर्सन की पॉलिसी का प्रीमियम भरते हैं तो उसकी डिडक्शन आप अपनी इनकम Tax रिटर्न में ले सकते हैं। इस वीडियो में हमने बात की है Life Insurance पॉलिसी की हेल्प से हम कैसे अपने इनकम Tax को सेव कर सकते हैं। Life Insurance आपका किसी भी कंपनी से हो, चाहे वो LIC से हो या फिर किसी अदर कंपनी से हो, और उसकी डिडक्शन आप अपनी इनकम Tax सेक्शन में ले सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं आपको इस वीडियो से समझ आ गया होगा कि Life Insurance पॉलिसी की हेल्प से कितना Tax सेव कर सकते हैं। और वीडियो अच्छी लगी तो उसे लाइक करें और शेयर करें, जिससे और लोग भी जान पाएं कि किस तरीके से Life Insurance पॉलिसी से Tax सेव होता है। और हमसे जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।